Hello everyone, dear students, हमारा जो टॉपिक है आज का वो है radioactivity. Radioactivity, radioactivity हमारा, जिसको हम क्या बोलते हैं हिंदी में, रेडियो सक्रियता। रेडियो सक्रियता, रेडियो सक्रियता, इसका नाम जो पड़ा है, देखो आपको ये तो रेडियो, आप ये कहोगे भाई रेडियो क्या है सर, रेडियो तो वो रेडियो होता है, एक्टिविटी मतलब एक्टिव, ये तो समझ गया भाई एक्टिव एलिमेंट होते हैं हमारे। एक्टिव मीन्स क्या है, जिसका नाभिक हमारा क्या हो, अनस्टेबल हो, सक्रिय हो, अनस्टेबल, अस्थायी हो, अनस्टेबल हो, अस्थायी हो, ठीक है। <clears throat> लेकिन रेडियो कहां से आया? देखो इसका नाम जो है रेडियो है, radioactivity, वो मैडम क्यूरी ने दिया था, ठीक है। तो इसलिए आप इसको बस ये समझना है कि radioactivity है, ये पूरा नाम है, वो तत्व रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जिनका नाभिक क्या होता है, अस्थायी होता है, ठीक है। हम कह सकते हैं वे तत्व, वे तत्व रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं, सक्रिय तत्व होते हैं, तत्व होते हैं, तत्व मीन्स क्या है, एलिमेंट होते हैं, जिनका नाभिक, जिनका नाभिक अस्थायी हो, अनस्टेबल हो, नाभिक अस्थायी हो, और अस्थायी होगा तो वो क्या करेंगे, वो छोड़ेंगे अल्फा बीटा व गामा। क्या छोड़ते हैं, अल्फा बीटा और गामा। गामा को हम इस तरह से we type से ऐसे बनाते हैं, हो अस्थायी हो, वे अल्फा बीटा गामा उत्सर्जित करते हैं। उत्सर्जित मीन्स क्या है, एमिट करते हैं, एमिशन करते हैं, emission of alpha beta and gamma rays उत्सर्जित करते हैं, और अंत में शीशे में बदल जाते हैं। और अंत में किस में बदल जाते हैं, शीशे में, लेड में। शीशे मीन्स क्या है, लेड, लेड में बदल जाते हैं। देखो एक बात और ध्यान रखनी है, इनके, इनका जो द्रव्यमान है, इनका द्रव्यमान जब अल्फा बीटा और गामा निकलेगा ना, तो नॉर्मल सी बात है, अल्फा बीटा और गामा निकलते हैं तो इनके, इनका द्रव्यमान भी कम हो जाता है। किनका द्रव्यमान कम हो जाता है, रेडियो सक्रिय तत्वों का, ठीक है, इनका द्रव्यमान भी कम हो जाता है, कम हो जाता है।
और <clears throat> जो रेडियो सक्रिय तत्व है, एक बात और ध्यान कर लो, इनका परमाणु क्रमांक, इनका परमाणु क्रमांक तिरासी, परमाणु क्रमांक मीन्स क्या है, एटॉमिक नंबर, ठीक है, एटॉमिक नंबर, परमाणु क्रमांक तिरासी या तिरासी से ज्यादा होता है, तिरासी से ज्यादा होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है, से ज्यादा होता है। वे तत्व हम कह सकते हैं, वे तत्व रेडियो सक्रिय तत्व कहलाते हैं। तत्व मीन्स क्या है, एलिमेंट। वे तत्व रेडियो सक्रिय तत्व कहलाते हैं, सक्रिय तत्व कहलाते हैं, तत्व कहलाते हैं। और इनका यह गुण, और इनका यह गुण, गुण, गुण मीन्स क्या है, प्रॉपर्टीज, इनका यह गुण रेडियो सक्रियता कहलाता है। यह गुण क्या कहलाता है, रेडियो सक्रियता, radioactivity, गुण रेडियो सक्रियता कहलाता है, ठीक है। आई बात ध्यान में, बिल्कुल आसान पॉइंट है हमारा, ये अच्छी तरह से ध्यान कर लो आप। radioactivity क्या है हमारा, वे तत्व रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जिनका नाभिक अस्थायी और वे अल्फा बीटा व गामा उत्सर्जित करते हैं और अंत में शीशे में बदल जाते हैं। इनका द्रव्यमान भी कम हो जाता है, इनका परमाणु, क्योंकि अल्फा बीटा गामा छोड़ेंगे तो क्या हुआ, द्रव्यमान भी कम हो जाएगा। इनका परमाणु क्रमांक तिरासी या तिरासी से ज्यादा होता है। वे तत्व रेडियो सक्रिय तत्व कहलाते हैं और इनका यह गुण, गुण मीन्स क्या, प्रॉपर्टीज, रेडियो सक्रियता कहलाता है। क्या कहलाता है, रेडियो सक्रियता। आपको ये बात ध्यान रखनी है। हम या ये कह सकते हैं the spontaneous emission of alpha beta and gamma rays is known as radioactivity and the substance are called radioactive substance, ठीक है। <clears throat> तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं, एक पॉइंट और यहां पर ही लिख लेते हैं आगे पेज की बजाय। जो रेडियो सक्रियता है, ध्यान देने योग्य बात है, रेडियो सक्रियता मैंने बताया कि ये <clears throat> अनस्टेबल है, ठीक है। क्या है रेडियो, जो radioactivity है वो क्या कहलाती है, जो सक्रिय हमारे तत्व हो जिनका नाभिक क्या हो, अस्थायी हो, ठीक है, वही हमारे तत्व क्या होते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं। <clears throat> जो मैंने आपको बताया था, जो radioactivity एक्टिविटी, एक्टिव या एक्टिविटी जो शब्द है ना, शब्द या टर्म बोले हम, शब्द, इसके बारे में किसने बताया था? मैरी क्यूरी ने, मैडम क्यूरी ने, ठीक है। एक तो ये बात ध्यान करनी है आपको। और ये पूछ ले रेडियो सक्रियता discovered by, radioactivity discovered by, radio सक्रियता की खोज पूछ ले की खोज किसने की, वो की थी, आपको ध्यान रखना है अच्छी तरह से, वह की है हमारी <clears throat> हेनरी बेकरेल ने, हेनरी बेकरेल ने। अच्छी तरह से ये ध्यान रखना है। दूसरे नंबर पर यह ध्यान रखना है कि <clears throat> जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट में अल्फा बीटा व गामा निकलते हैं, अल्फा व बीटा की खोज ये पूछ ले, अल्फा व बीटा की खोज, बीटा की खोज ये पूछे तो वो किसने की थी? रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड ने, ठीक है, रदरफोर्ड, ठीक है। फिर उसके बाद में ये पूछ ले आपसे पेपर में, गामा की खोज किसने की, गामा की खोज किसने की, गामा की खोज वो की है पॉल विलार्ड ने। किसने की है? पॉल विलार्ड ने। अच्छी तरह से आपको ये ध्यान रखना है, पॉल विलार्ड ने की है, ठीक है। ये अच्छी तरह से नोट कर लो, फिर हम आगे चलेंगे। गामा की खोज पॉल विलार्ड ने, अल्फा बीटा की खोज रदरफोर्ड ने, और रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकरेल ने, और रेडियो एक्टिव शब्द है वो किसने दिया है? <coughs> मैडम क्यूरी ने दिया है। किसने दिया है? मै-, मैडम क्यूरी ने, ठीक है, लिख दिया हुआ ये, आगे हम देखेंगे। अगला जो पॉइंट हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछ ले आपको <clears throat> भी कोई भी तत्व है जो रेडियो एक्टिव है वो किसके कारण है, कोई भी तत्व रेडियो एक्टिव है वो किसके कारण है, ये पूछ ले। तो ये पूछे कि किसके कारण है, उसका र-, कारण क्या है, रेडियो एक्टिव एक्टिविटी का कारण है जो हम कहें रेडियो सक्रियता का कारण, का कारण एक बार पेपर में पूछा गया था कि रेडियो सक्रियता का कारण क्या है, तो अस्थायी नाभिक, क्या है? अस्थायी नाभिक, अस्थायी नाभिक है, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं अनस्टेबल, अनस्टेबल न्यूक्लियस है, अनस्टेबल न्यूक्लियस है, ठीक है। अच्छी तरह से यह बात आपको ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे रेडियो सक्रियता को मापने वाला यंत्र, रेडियो सक्रियता को मापने वाला यंत्र, को मापने वाला यंत्र, पूछ ले आपसे, वो है जीएम काउंटर, जीएम काउंटर, ठीक है। इसको हम जीएम काउंटर है, ये गीगर मुलर काउंटर है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Geiger Muller counter, Geiger Muller counter, ठीक है। ये बात आपको अच्छी तरह से ध्यान रखनी है। गीगर मुलर काउंटर है। रेडियो सक्रियता के मापने वाला यंत्र कौन सा है? गीगर मुलर काउंटर है, ठीक है। और हम देखें जो गीगर मुलर काउंटर है, जो रेडियो सक्रियता को मापता है, ये मुख्य रूप से अल्फा व बीटा किरणों को मापता है, अल्फा व बीटा किरणों को मापता है, को मापता है, ठीक है। मतलब हम कहें तो गामा नहीं मापी जा सकती इससे, तो गामा को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, यह भी इंपॉर्टेंट है आपको। उसको बोलते हैं हम स्किनिटेशन काउंटर। क्या बोलते हैं? स्किनिटिलेशन काउंटर। एक बार स्पेलिंग देख लेता हूं मैं, स्किंटिलेशन काउंटर सही है, स्किंटिलेशन काउंटर। ये क्या मापता है? यह गामा मापता है, गामा किरणों को मापता है। ये आपको अच्छी तरह से ध्यान करना है, ठीक है। तो ये पेपर में पूछा जाए तो ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है हमारे, गामा को मापने वाला, रेडियो सक्रियता का मापने वाला, अक्सर है जीएम काउंटर के बारे में ही पूछा जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे आगे। आगे ये है कि जो हमारा अस्थायी नाभिक का कारण क्या है, अस्थायी नाभिक कैसे पहचानेंगे अस्थायी नाभिक है, अस्थायी नाभिक कौन सा होता है, किससे मापते हैं, किससे ज्ञात होता है, ठीक है। इसके लिए एक फार्मूला है dear students, N by P. अब आप ये कहोगे एन बाई के पी क्या है, एन है हमारा न्यूट्रॉन, ठीक है, और पी मीन्स क्या है हमारा प्रोटॉन। न्यूट्रॉन को प्रोटॉन से भाग दे दें, और न्यूट्रॉन है जब प्रोटॉन से भाग देंगे, जब भी ये ध्यान रखना है, जब न्यूट्रॉन को प्रोटॉन से भाग देंगे तो एन बाई पी एक से एक पॉइंट पांच के बीच है तो, बीच के बीच है तो, बीच है तो, एक तो ये पॉइंट कर लें, बीच है तो, ठीक है, एक तो ये कर लें, और दूसरा ये कर लें कि यदि पहले ये लिखवा देता हूं, एन बाई पी एक से एक पॉइंट पांच के बीच है तो स्टेबल, स्टेबल न्यूक्लियस होगा, स्टेबल न्यूक्लियस होगा, मतलब स्थायी न्यूक्लियस होगा, स्थायी नाभिक होगा, नाभिक होगा, वरना अस्थायी होगा, वरना अस्थायी होगा, अनस्टेबल होगा, अस्थायी नाभिक होगा। जैसे आप न्यूट्रॉन निकाल लो, न्यूट्रॉन, और न्यूट्रॉन को प्रोटॉन से भाग दे दो, और यदि वो एक और एक पॉइंट पांच के बीच में है तो वो क्या है हमारा स्टेबल न्यूक्लियस है, और यदि वरना इससे ज्यादा है तो हमारा क्या होगा, अनस्टेबल होगा। ठीक है, आसानी से बात आप ध्यान कर लो, बिल्कुल आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। <clears throat> ये थोड़े से कभी हाई लेवल का पेपर में पूछना चाहे तब ये इस तरह का पूछा जाता है, वरना नहीं पूछा जाता। अस-, अच्छी तरह से नोट कर लो, फिर हम आगे चलेंगे, जल्दी से नोट कर लो। फिर उसके बाद में हम देखेंगे डियर स्टूडेंट्स, ये तो हम जो पढ़ रहे थे अभी, जो थोड़ा सा बेसिक पढ़ रहे थे, ये किस तरह से रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं हमारे, तिरासी या तिरासी से ज्यादा जिसका एटॉमिक मास हो, एटॉमिक नंबर हो, तो हमारे क्या रहेंगे, <clears throat> सभी के सभी रेडियो एक्टिव एलिमेंट रहेंगे। ठीक है, मोस्ट ऑफ। तो फिर उसके बाद हम बात करेंगे यदि आगे, तो आगे <clears throat> जितने भी हम देखेंगे, जितने भी एग्जाम देखेंगे, तो उन एग्जामों में एक मोस्ट ऑफ क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेडियो एक्टिविटी, जो रेडियो एक्टिविटी है उसकी यूनिट क्या है, ये भी पेपर में पूछा जाता है। रेडियो सक्रियता की इकाई की हम बात करें, रेडियो सक्रियता की इकाई एक बार पेपर में पूछा गया था रेडियो सक्रियता की इकाई से की इकाई, तो ए ऑप्शन में था Henry, sorry Curie, B option में था बेकुरल, बेकरल, और सी ऑप्शन में था रदरफोर्ड, और डी ऑप्शन में था सभी। तो ये क्या आएंगे? सभी के सभी आएंगे। क्यूरी, बेकरल, रदरफोर्ड है, ये रेडियो सक्रियता की इकाई है, रेडियो सक्रियता की इकाई है। और जब ये पूछ ले रेडियो एक्टिविटी की एसआई यूनिट क्या है, एसआई यूनिट, रेडियो सक्रियता की <coughs> एसआई यूनिट की एसआई यूनिट, एसआई यूनिट पूछ ले, एसआई यूनिट है, एसआई इकाई, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल, ये पहले भी बता चुका हूं मैं। तो एसआई इकाई है वो क्या है? वो है हमारी बेकरल। कौन सी है? बेकरल, ठीक है। फिर उसके बाद में एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पेपर में पूछा जाता है, रेडियो सक्रियता मैरी क्यूरी ने कौन से दो तत्वों की खोज की, यह पूछा जाता है। मैरी क्यूरी ने, मैडम क्यूरी ने, क्यूरी के द्वारा खोजे गए दो तत्वों द्वारा खोजे गए दो तत्व, दो तत्व, वो कौन? रेडियम और पोलोनियम। कौन से हैं? रेडियम और पोलोनियम। यह आप अच्छी तरह से नोट कर लेना। रेडियम और पोलोनियम है, ये मैडम क्यूरी के द्वारा खोजे गए, ठीक है। और रेडियम है जो रेडियम है वो प्रयोगशाला में निर्मित है। रेडियम किसमें? रेडियम प्रयोगशाला में निर्मित है, लेबोरेटरी में बनाया गया है, प्रयोगशाला में निर्मित, ठीक है। इसको आप अच्छी तरह से ध्यान कर लेना। रेडियम किस में बनाया गया? प्रयोगशाला में बनाया गया, ठीक है। फिर हम आगे चलेंगे, आगे चलेंगे कुछ रेडियो सक्रिय तत्व, टॉपिक हमारा सम रेडियो एक्टिव एलिमेंट, कुछ रेडियो सक्रिय तत्व, some radioactive element, some radioactive element, some radioactive elements, कुछ रेडियो सक्रिय तत्व। कुछ रेडियो सक्रिय तत्वों में हम सबसे पहले देखेंगे यूरेनियम के बारे में। किसके बारे में देखना है? यूरेनियम के बारे में, ठीक है।
फिर हम देखेंगे थोरियम के बारे में, थोरियम टी एच लिख देंगे। फिर तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे प्लूटोनियम के बारे में, पी यू लिख देंगे प्लूटोनियम को, ठीक है। एक बार ये देख लेते हैं तीन। पहले नंबर पर हमारा यूरेनियम है। यूरेनियम से क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किस अयस्क से प्राप्त होता है, एक तो ये पूछा जाता है, और सबसे बड़ा जो सबसे भारी नेचुरल रेडियो एक्टिव एलिमेंट है वो कौन है, यूरेनियम है, ठीक है। तो <clears throat> सबसे भारी, सबसे भारी प्राकृतिक, प्राकृतिक रेडियो सक्रिय, रेडियो सक्रिय तत्व कौन है, यूरेनियम है। प्राकृतिक जो प्रकृति के द्वारा प्रकृति में पाया जाता है वो कौन है, सबसे भारी यूरेनियम है, ठीक है। इसका अयस्क, अयस्क मीन्स क्या, और भारी मतलब heaviest natural radioactive element, ठीक है। इसका अयस्क, अयस्क मीन्स क्या, और, और पिच ब्लेंड है, इंग्लिश में भी क्या बोलते हैं, पिच ब्लेंड ही बोलते हैं, पिच ब्लेंड है, ठीक है। इसका ऐसा कौन है, पिच ब्लेंड। और फिर उसके बाद में और क्या पूछा जाता है, इसका उपयोग, इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर कहां किया जाता है, नाभिकीय रिएक्टर में। जो न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं ना, जब आप आगे पढ़ाएंगे, न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर ईंधन के रूप में, ईंधन मीन्स क्या, फ्यूल, फ्यूल के रूप में इसी का प्रयोग किया जाता है। परमाणु बम मतलब जो एटम बम है, एटम बम बनाने में भी इसी का प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर, नाभिकीय reactor, nuclear reactor, nuclear reactor, इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर वह, वह परमाणु बम, एटम बम, परमाणु बम, एटम बम बनाने में होता है। इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में, नाभिकीय रिएक्टर में और परमाणु बम दोनों में ईंधन के रूप में, फ्यूल के रूप में, में होता है, ठीक है। परमाणु बम में भी किसके रूप में होगा, ईंधन ही होता है ना, वो फ्यूल होता है। और नाभिकीय रिएक्टर है वहां पर भी इसी का उपयोग होता है फ्यूल के रूप में, ठीक है। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे थोरियम। थोरियम से भी ये ध्यान करना है, यह है भारत में, भारत में सबसे ज्यादा, भारत में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला, सबसे ज्यादा पाया जाने वाला, पाया जाने वाला भारत में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला रेडियो सक्रिय तत्व यही है, सक्रिय तत्व यही है, ठीक है। और क्या खासियत है, कहां पाया जाता है ये सबसे ज्यादा? ऐसा क्या है, केरल के समुद्री तट पर, केरल के समुद्री तट पर, समुद्री तट पर किसमें, ऐसे कौन सा इसका समुद्री तट पर, मोनाजाइट एसक में, इंग्लिश में भी मोनाजाइट बोलते हैं, मोनाजाइट और से, मोनाजाइट एसक से यह पाया जाता है, मोनाजाइट एसक और, ठीक है, एसक में यह पाया जाता है, केरल के समुद्री तट पर मोनाजाइट एसक में पाया जाता है। और क्या खासियत है इसकी, देखो और खासियत यह है कि यह जो केरल है ना, जो केरल है उस पर <clears throat> हम कह सकते हैं जो प्रदूषण का कारण जो होता है, प्रदूषण, क्योंकि ये क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, तो स्वयं ही क्या करेगा, अल्फा बीटा व गामा किरणें उत्सर्जित करेगा, तो इसी वजह से ये क्या है, प्रदूषण का कारण, केरल के समुद्री तट पर प्रदूषण का कारण है यही बनता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। फिर प्लूटोनियम, <clears throat> प्लूटोनियम के बारे में हम जाने तो यह परमाणु बम बनाने में भी उपयोग हो सकता है, यह भी आपको ध्यान रखनी है, यह परमाणु बम बनाने में उपयोग हो सकता है, यह परमाणु, यह परमाणु बम बनाने में उपयोग हो सकता है, बनाने में उपयोग हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। फिर पांचवें नंबर पर हम बात करेंगे, फोर्थ नंबर पर, सॉरी फोर्थ नंबर पर फ्रांसियम के बारे में। किसके बारे में ध्यान करेंगे, फ्रांसियम। फ्रांसियम की क्या खासियत है, फ्रांसियम की खासियत है कि यह क्या है, ऐसा रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। द्रव अवस्था मीन्स क्या है, लिक्विड स्टेट में, लिक्विड स्टेट में पाया जाने वाला तत्व यही है। तो आपको यह ध्यान रखना है, लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, ठीक है, लिक्विड स्टेट में, द्रव अवस्था में पाया जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान करना है। द्रव अवस्था में पाया जाने वाला रेडियो एक्टिव एलिमेंट कौन सा है, फ्रांसियम है, ठीक है, फ्रांसियम है, ये ध्यान करना है। चार आप देख लो, पांचवा देखेंगे हम, ठीक है, द्रव अवस्था में। पांचवा देखेंगे हम, एक बार चार देख लो अच्छी तरह से। अगला है हमारा पांचवा, टेक्टेनियम, कौन सा है? टेक्टेनियम, ठीक है, टेनियम, अरे भाई क्या, टेक्टेनियम, अच्छी तरह से नोट कर लो, टेक्टेनियम, नियम, टेक्टेनियम है, टेक्टे, टेक्नेनियम है भाई, टेक्नेटियम है, टेक्नेटियम है, इसको टेक्नेटियम है, टेक्नेटियम है, टेक्नेटियम, ठीक है, टेक्नेटियम है। टेक्नेटियम के बारे में दे-, देखो, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह है सबसे पहले, सबसे पहले, यह सबसे पहले, यह सबसे पहले प्रयोगशाला में तैयार किया गया, सबसे पहले प्रयोगशाला में तैयार किया गया, यह सबसे पहले प्रयोगशाला में तैयार किया गया, ठीक है। फिर उसके बाद में छठा, छठा हम देखेंगे ट्रिटियम। ट्रिटियम के बारे में यह खासियत है, यह हाइड्रोजन का आइसोटोप है और तिरासी से ज्यादा बाहर नहीं है इसका, हाइड्रोजन का आइसोटोप, हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ठीक है। तो इसलिए खासियत है कि हाइड्रोजन का आइसोटोप है और तिरासी से ज्यादा बाहर नहीं है, और क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है हमारे लिए, ठीक है। तो ये पूछ ले, कई बार ये पूछ लिया जाता है, एक यूरेनियम दे दे, एक प्लूटोनियम दे दे, एक थोरियम दे दे और एक दे दे ट्रिटियम, सबसे हल्का, सब ऐसे पूछ ले हल्का रेडियो एक्टिव एलिमेंट, तो ये ऑप्शन में मिलेगा हल्का रेडियो एक्टिव एलिमेंट, हल्का रेडियो एक्टिव एलिमेंट, रेडियो सक्रिय तत्व, ठीक है, ट्रिटियम है सक्रिय आइसोटोप, हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। आइसोटोप मीन्स क्या है? समस्थानिक, कभी भूल गए हो हिंदी में, समस्थानिक। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होती है, होते हैं, कौन कौन से? प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। फिर उसके बाद में आगे देखेंगे, आगे हम एक दो और देख लेते हैं, जैसे रेडियम है, रेडियम को हम किससे नोट करते हैं? आर ए से नोट करते हैं, वो भी हमारा क्या है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, कई बार हमने देख भी लिया पहले। फिर उसके बाद में हम देखें पोलोनियम है, पोलोनियम, पोलोनियम के बारे में भी हमने पढ़ा था, मैडम क्यूरी, इन दोनों को मैडम क्यूरी के बारे में पढ़ा था ना हमने, तो वही पॉइंट आएगा, इस दोबारा दोबारा लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद में एक्टिनियम, एक्टिनियम के बारे में भी जानना है। <clears throat> ये भी हमारा क्या है, एक्टिनियम। तो ये अभी एस्टेनिन, ये मतलब बहुत सारे हमारे क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। एस्टेनिन ये भी हमारा क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। तो इस तरह से बहुत सारे हमारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, लेकिन बार बार पेपरों में यही पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे रोडोन है, वो भी हमारा क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है। रोडोन वो भी लिख देता हूं मैं, रोडोन। लेकिन मोस्ट ऑफ है जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे चार पांच तक है, यहां तक पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी लिख देते हैं। तो ये थे हमारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट, कुछ रेडियो सक्रिय तत्वों के बारे में हमने जो जानना था, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसकी अल्फा बीटा व गामा रेज की, जो किरणें निकलती है उसका एटॉमिक मास है आदि, ये हमने जानना है। लेकिन उससे पहले आप थोड़ी सी बेसिक बेसिक चीजें दे, देखोगे, ठीक है। देखो हमने क्या जानना है अब, जो अल्फा बीटा गा, गामा किरणें हैं उनकी प्रॉपर्टीज जाननी है। अल्फा बीटा व गामा किरणें जो निकलती है उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में जानना है। रेज कौन सी हमारी, अल्फा बीटा व गामा किरणें, रेज किरण। और फिर इसके बारे में हम देखेंगे भी इसका मास है वो द्रव्यमान कितना होता है वो जानना है। फिर उसके बाद में हम जानेंगे आवेश क्या होता है, चार्ज क्या होता है इसका, वो जानना है। फिर उसके बाद में हम देखेंगे गतिज ऊर्जा क्या है, गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी सीधा लिख देता हूं मैं, काइनेटिक एनर्जी ऐसे शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं। फिर उसके बाद में हमने जानना है भेदन क्षमता, भेदन क्षमता जिसको हम क्या बोलते हैं, penetrating power, penetrating power, penetrating power. फिर उसके बाद में हम देखेंगे आयनन क्षमता, आयोनाइजेशन पावर, आयोनाइजेशन पावर, ठीक है। तो हम देखेंगे इनके बारे में, अल्फा बीटा Gamma, alpha beta gamma, ठीक है। इसके बारे में हमने जानना है, अल्फा बीटा व गामा के बारे में हमने जानना है कि इसमें किस कौन कौन से गुण है। मैंने आपको बता दिया कि इसमें क्या देखना है हमने, एक तो मास देखना है, एक चार्ज देखना है, एक गतिज ऊर्जा देखनी है, काइनेटिक एनर्जी देखनी है, एक भेदन अक्षमता देखनी है, एक आयनन अक्षमता देखनी है। ये इस टेबल को हम दोबारा देखेंगे। पहले हम इसके जो मास कैसे देखेंगे, आवेश कैसे देखेंगे, गतिज ऊर्जा कैसे देखेंगे, भेदन क्षमता कैसे देखेंगे, आयनन क्षमता कैसे देखेंगे, ये देखना हमने, ठीक है। अब देखो यहां देखेंगे हम, <clears throat> पहले हम बात करेंगे <clears throat> अल्फा क्या है, पहले ये देखेंगे। अल्फा जो होता है वो हीलियम के बराबर होता है, ये ध्यान रखना रखना है, हीलियम के बराबर होता है। और हीलियम है दो इलेक्ट्रॉन आसानी से दे सकती है, टू पॉजिटिव ऐसे होता है ये, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख देते हैं हीलियम, हीलियम। इसका मतलब क्या हो गया, इस पर पॉजिटिव चार्ज हो गया, किस पर, अल्फा पर। अल्फा है वो किसके बराबर है, मैंने बताया हीलियम के बराबर है। और हीलियम क्या दो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, एच ई टू पॉजिटिव हो जाता है, एच ई पॉजिटिव भी लिख सकते हैं, टू प्लस पॉजिटिव ऐसे भी कर सकते हैं। जो बीटा जो होता है, बीटा ध्यान से सुनना, बीटा, बीटा को हम ऐसे लिखते हैं, बीटा जो होता है उसको इलेक्ट्रॉन के बराबर ऐसे लिखते हैं। लेकिन यहां पर यह खासियत है कि हम क्या लिखते हैं, ये नीचे लिखेंगे इस तरह से और ये जीरो ऊपर लिखते हैं। तो इसमें आप देखोगे <clears throat> यहां पर इसका आवेश है वो क्या हो सकता है, बीटा का माइनस वन हो सकता है, और यहां पर क्या हो सकता है, प्लस टू हो सकता है, प्लस टू, ठीक है। फिर उसके बाद में गामा, गामा है जीरो जीरो दोनों तरफ, तो गामा है ये आवेशहीन है, आवेशहीन, आवेशहीन मीन्स क्या, चार्जलेस है, चार्जलेस, ठीक है, आवेशहीन है, चार्जलेस है। और फिर इसका परमाणु द्रव्यमान देखें ऊपर, इसका तो चार है, इसका जीरो है, इसका देखें हम तो इसका तो कुछ भी नहीं है, इसलिए यह है आवेशहीन तो है ही है, तो यह भारहीन भी है, भारहीन भी है, वेटलेस भी होता है, ये वेटलेस है। और साथ में एक खास बात और बता दूं मैं, जो यह किसके बराबर बोला जाता है, प्रकाश के बराबर बोला जाता है। गामा किसके बराबर बोला जाता है, प्रकाश के बराबर बोला जाता है, ठीक है। अब आपको यह पता चल गया कि यदि हम द्रव्यमान की बात करें यहां पर, इसके बारे में हमने एक तो क्या बात पता चल गई यहां पर कि इसके ऊपर क्या परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, यहां पर पॉजिटिव, यहां पर परमाणु द्रव्यमान जीरो और यहां पर बिल्कुल जीरो। आवेश के बारे में पता चल गया अपने को, चार्ज के बारे में पता चल गया, ठीक है, किसका कितना चार्ज होता है ये पता चल गया अपने को। और ये पता चल गया है <clears throat> कि कौन सा भारहीन है, ये पता चल गया। अब ये खासियत एक बात और देखनी है भाई, द्रव्यमान यदि हम तीनों में देखें तो सबसे ज्यादा द्रव्यमान किसका है, मास, मास की बात करें तो सबसे ज्यादा मास किसका है, तो यहां पर अल्फा का सबसे ज्यादा मास है, इसका इस निशान का मतलब क्या होता है, एल जो ज्यादा होता है उसका, ठीक है। फिर बीटा का बड़ा कम होता है, और सबसे भारहीन कौन सा है, गामा है, ठीक है। ये पता चल गया अपने को, यहां से ये पता चला है, अब आगे देखेंगे हम, ये तो हमें द्रव्यमान का पता चला, हमें और भी टर्म थी, आवेश का पता चल गया, द्रव्यमान का पता चल गया, और क्या देखनी है हमने, गतिज ऊर्जा देखनी है। यहां पर ही गतिज ऊर्जा देख लें। देखो मैंने बताया है कि जो प्रकाश के बराबर है, जो प्रकाश के बराबर है, तो प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है। तो गतिज ऊर्जा की हम बात करें, काइनेटिक एनर्जी की बात करें, गतिज ऊर्जा की बात करें, यदि काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी किसकी होती है? तो सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है गामा की, ठीक है, क्योंकि ये प्रकाश के बराबर है सबसे ज्यादा। फिर दूसरे नंबर पर किसकी है? बीटा की। और सबसे कम किसकी है? अल्फा की। मतलब जहां द्रव्यमान ज्यादा है तो वहां पर गतिज ऊर्जा कम है, और जहां पर <clears throat> द्रव्यमान कम है, भारहीन है, वहां पर गतिज ऊर्जा क्या है? सबसे ज्यादा है, क्योंकि ये प्रकाश के बराबर है। तो इस तरह से हमारा ये द्रव्यमान और गतिज ऊर्जा क्या हो गया, एक दूसरे के अपोजिट हो गया। ये भी अच्छी तरह से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे <clears throat> आगे डियर स्टूडेंट्स, आगे हमने क्या देखना है, गतिज ऊर्जा देख लिया, एक देखना है हमने भेदन क्षमता और एक देखना है हमारा आयनन क्षमता। <clears throat> भेदन क्षमता की बात करेंगे। भेदन क्षमता मतलब आर पार जाने की क्षमता, पेनिट्रेटिंग पावर। मानो यहां पर हमने कोई फोटोग्राफिक प्लेट ले ली, ठीक है, फोटोग्राफिक प्लेट ले ली, ये फोटोग्राफिक प्लेट है, ठीक है, ये क्या है, फोटोग्राफिक प्लेट। इंग्लिश में भी फोटोग्राफिक प्लेट बोलते हैं, यहां पर हिंदी में भी फोटोग्राफिक प्लेट बोल सकते हो आप, ठीक है। ये फोटोग्राफिक प्लेट ले ली, यहां पर आपने अल्फा किरण भेजी, ठीक है, अल्फा किरण गई, यहां गई है थोड़ी सी यहां तक गई, ठीक है। फिर उसके बाद में आपने भेजी बीटा, इसमें कौन सी भेजी, बीटा, बीटा गई मानो ये यहां तक, ठीक है। और फिर उसके बाद में आपने भेजी इसमें गामा, कौन सी भेजी, गामा। गामा है ये क्या चली गई, पार चली गई। तो हम देखें आर पार जाने की क्षमता ही हमारी क्या होती है, भेदन क्षमता। तो हम देखते हैं सबसे ज्यादा भेदन क्षमता किसकी हुई, तो गामा की सबसे ज्यादा भेदन क्षमता है, गामा की, ठीक है। दूसरे नंबर पर किसकी है, बीटा की। तीसरे नंबर पर कौन सी है, किसकी है, अल्फा की, ठीक है। तीसरे नंबर पर किसकी है, अल्फा की। जो सबसे भारी है उसकी भेदन क्षमता कम है, और जो सबसे हल्का और गति जो सबकी जिसकी ज्यादा है तो उसकी भेदन क्षमता भी क्या है, हमारी ज्यादा है, ठीक है। फिर उसके बाद में हमने एक पॉइंट और देखा था <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट, वो था हमारा भेदन क्षमता के बाद में आयनन क्षमता, आयन बनने की क्षमता। ऐसा होता है क्या, देखो समझाएंगे ये भी। आयनाइजेशन पावर क्या होता है, आयोनाइजेशन पावर होता क्या है, आयनन क्षमता क्या होता है? देखो <clears throat> आयनन क्षमता होता है रिमूव द इलेक्ट्रॉन, मतलब which power to remove the electron, which power, which power, which power, power to remove the electron, electron from the atom और एलिमेंट, एटम और एलिमेंट। मतलब हम कह सकते हैं किसी तत्व या परमाणु से, किसी तत्व या परमाणु से, परमाणु से इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को बाहर लगा निकालने की शक्ति, को बाहर निकालने की शक्ति, की शक्ति वो क्या होती है हमारी आयनन क्षमता होती है, आयनन क्षमता होती है, ठीक है। तो आप देखोगे आयनन क्षमता आप बात करेंगे यदि इनकी हम, तो अल्फा बीटा व गामा में सबसे ज्यादा है वो किसकी है? अल्फा है वो भारी होता है, और अल्फा भारी है वो किसी तत्व पर टकराया, टकराया तो वहां पर क्या है उसके निकलने की संभावना थोड़ी सी ज्यादा होती है, वहां से इलेक्ट्रॉन निकालने की क्षमता उसके पास में थोड़ी सी ज्यादा होती है। तो हम देखें <clears throat> आयनन क्षमता है वो भारी है तो अल्फा की सबसे ज्यादा क्या आयनन क्षमता होती है, और फिर बीटा है उसकी थोड़ी सी कम है, और फिर उसके बाद में गामा की सबसे कम है, गामा की क्या है सबसे कम है। तो इसलिए हम देखते हैं तो अल्फा है वो <clears throat> भारी है तो इस पर किसी पर गिरेगा तो वो आसानी से वो क्या करेगा उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालेगा। जैसे आपके ऊपर एक तो कोई <clears throat> तलवार लेके कोई मांस निकालना चाहे, एक कोई छोटी सी पिन निकाल लेके निकालना चाहे, तो जो भारी होगा और जिसका हम देखें जिसके पास में <clears throat> जो थोड़ा सा इफेक्ट उस पर ज्यादा डाले तो उसमें से वो इलेक्ट्रॉन निकालने में थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल होता है। फिर बीटा और सबसे गामा पड़ेगा प्रकाश की तरह होता है, वो इलेक्ट्रॉन कैसे निकाल पाएगा? भेदन क्षमता बेशक ज्यादा हो लेकिन इलेक्ट्रॉन निकालने की बात है, इलेक्ट्रॉन वो आसानी से निकाल नहीं पाएगा, ठीक है। ये बात आपको अच्छी तरह से ध्यान करनी है। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे, ये सारी बातें आपको समझ में आ गई तो अब इस टेबल के अंदर दर्शाएंगे हम ये सारी चीजें। तो आप देखो मास, मास किसका ज्यादा है? सबसे ज्यादा है इसी का होता है, क्योंकि ये हीलियम के बराबर हमने देखा था सबसे ज्यादा, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन के बराबर है बीटा, ये इसका कम होता है। फिर गामा, गामा सबसे हल्का होता है, सबसे हल्का, सबसे हल्का कौन है? गामा है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, सबसे हल्का है ये, ठीक है। फिर उसके बाद में आवेश की बात करें तो आवेश है इस पर क्या होता है? धनात्मक होता है, पॉजिटिव होता है, प्लस टू होता है, धनात्मक है, पॉजिटिव है, ठीक है, पॉजिटिव है। और इस पर कौन सा होता है? बीटा पर ऋणात्मक होता है, नेगेटिव होता है, ऋणात्मक। और यहां पर क्या होता है? प्लस, प्लस होता है, क्या होता है? प्लस। और यहां पर क्या होता है? माइनस होता है, ठीक है, नेगेटिव होता है।
ठीक है। और यहां पर प्लस टू तक जा सकता है ये, और यहां पर माइनस वन तक जा सकता है, लिख देता हूं मैं, माइनस वन तक जा सकता है। फिर उसके बाद में गामा, गाम, गामा क्या है? आवेश है इसका, आवेश रहित है, आवेश रहित, आवेश रहित, आवेश रहित है, ठीक है। गतिज ऊर्जा है अल्फा की सबसे कम, सबसे कम, और यहां बीटा की ज्यादा और सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा। भेदन क्षमता की बात करें हम, भेदन क्षमता की अल्फा की ज्यादा है, बीटा की ज्यादा या गामा की, तो हमने ध्यान किया था अल्फा की सबसे कम है, सबसे कम, और इसकी क्या है ज्यादा, और इसकी है सबसे ज्यादा। गामा की क्या है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, ठीक है। गामा की है सबसे ज्यादा, आयनन क्षमता है गामा की सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, सॉरी भेदन क्षमता आर पार जाने के। अब आयनन क्षमता है इसकी अल्फा प्लस टू तक पॉजिटिव रहता है और सबसे ज्यादा, सबसे भारी है तो इसलिए क्या है सबसे ज्यादा है, ठीक है। और यहां पर कम और सबसे कम, या आप इसको ऐसे भी कह सकते हो, यहां पर सबसे ज्यादा होगी, इसकी थोड़ी सी ज्यादा हो गई, और वैसे तो ज्यादा होती नहीं, कम ही होती है इसकी भी, है ना, कम ही रहती है, और सबसे कम, ठीक है। तो यहां पर सबसे ज्यादा, कम और सबसे हल्का, गामा क्या है सबसे हल्का, ठीक है, द्रव्यमान में। आवेश में धनात्मक है, ऋणात्मक, आवेश रहित, ठीक है, सबसे हल्का। हम इसको भारहीन भी बोलेंगे भाई, भारहीन भी बोलेंगे, सबसे हल्का तो है ही, भारहीन है, वेटलेस है, और प्रकाश के बराबर है ये, मैंने आगे बता ही दिया था पहले इसको। आवेश का बता दिया, गतिज ऊर्जा सबसे कम, ज्यादा, सबसे ज्यादा, भेदन क्षमता सबसे कम, ज्यादा, सबसे ज्यादा, और आयनन क्षमता सबसे ज्यादा, कम, सबसे कम, ठीक है। तो ये था हमारा most important point radioactive element के। हम ये तो हमारी एक क्लास थी, दूसरी क्लास में और जानेंगे इसके बारे में। रेडियो सक्रियता के बारे में हमने देखा ये सारी चीजें। फिर उसके बाद में हमने देखा कि रेडियो सक्रियता का कारण क्या है, रेडियो सक्रियता को मापने वाले यंत्र है, स्थायी नाभिक कैसे किसे किससे ज्ञात होता है, ये सारी चीजें हमने देखी। रेडियो सक्रियता की इकाई देखी, ऐसा इकाई, कुछ रेडियो एक्टिव एलिमेंट देखे, यहाँ से पेपर में पूछा आता है, ठीक है। और ये फिर उसके बाद में हमने <clears throat> देखा कि टेबल, और यहाँ पर हमारा अल्फा बीटा द्रव्यमान, ये तो नॉर्मल है। यहाँ पर थोड़ा समझना आप पड़ेगा कि भेदन क्षमता क्या होती है, आर पार जाने की क्षमता। और यहाँ पर कोई तत्व है, किसी तत्व या परमाणु से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने की शक्ति सबसे ज्यादा अल्फा की होती है, और फिर बीटा की, और फिर सबसे कम गामा की, ठीक है। ये था डियर स्टूडेंट्स <clears throat> आज के लिए हमारा इतना ही, बाकी करेंगे हम अगली क्लास में। Best wishes.